Hello friends, welcome back to my channel Filmy Fanfiction. और आज मैं आप सबके साथ Wangxian fanfiction confusion to confession का नेक्स्ट पार्ट शेयर करूंगी। प्रीवियस पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। ओके, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना और पहले इस वीडियो पे एक छोटा सा लाइक कर दो प्लीज़, अभी कर दो, मैं चुप करती हूँ, अभी आप कर दो। ओके, तो कर दिया ना, तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। हाँ, प्रीवियस पार्ट में हमने देखा था जंजान ने ईबो को कर दिया था रिजेक्ट, फिर भी ईबो ट्राई कर रहा था उसे मनाने की। बहुत रोमांटिकली उसे प्रपोज करने के बाद भी जब जंजान नहीं माना तो गुस्से में ईबो ने उसे फोर्सफुली किस कर दिया था, जिसके बाद जंजान बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया था। अब हम बढ़ते हैं आगे। तुम तुम यू फेल्टी अल्फा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे किस करने की, तुमने ऐसा क्यों किया? ये कहकर जंजान ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। उसे रोता देख ईबो को रियलाइज़ हुआ कि उसने गुस्से में क्या कर दिया। फिर वो कहने लगा, sorry Zanzan, sorry, I am really sorry, पर मैं ऐसा नहीं करना चाहता था और वो वो तुमने तो मुझे गुस्सा दिला दिया ना, इसलिए ऐसा हो गया। I am really sorry baby. Baby, मैं कब से तुम्हारा बेबी बन गया? मैं ना ही तुम्हारा omega हूँ ना ही तुम्हारा बेबी हूँ, और दोबारा मुझे ऐसा कहना कहा ना तो मैं सीधे मम्मा को बता दूंगा। तुम्हारे मॉम डैड को ऑलरेडी सब कुछ पता है, हमारी शादी की प्लानिंग चल रही है। क्या मुझे पूछे बगैर मेरी ही शादी की प्लानिंग कर रहे हो तुम लोग? इतनी गलत हरकतें तुमने कहाँ से सीख लिया? और तुम कान खोल कर सुन लो, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगा। आखिर क्यों जंजान, तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम तुम हो, मुझे तुम नहीं पसंद, तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड नहीं, समझ गए? नहीं हो तुम मेरे बॉयफ्रेंड। अच्छा ठीक है जंजान, बताओ मैं ऐसा क्या करूँ जिससे तुम मुझे अपना बॉयफ्रेंड बना लो? फिर जंजान कहता है, तुम कुछ भी करो मैं नहीं करने वाला। जंजान मेरी बात सुनो, मैं सच में तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और तुम चाहो या ना चाहो ये शादी ज़रूर होगी, क्योंकि तुम सिर्फ मेरे हो, समझे? यू फेल्टी अल्फा, तुमने प्रॉमिस किया था तुम कभी मेरे साथ फोर्सफुल नहीं होगे, पर तुम हो रहे हो। तुमने अपना प्रॉमिस नहीं रखा। अब तो चाहे कुछ भी हो जाए, मैं ज़िंदगी में कभी भी कभी भी तुम्हें नहीं अपनाऊंगा। ये कहकर जंजान वहाँ से जाने ही वाला था कि ईबो ने गुस्से में उसका हाथ ही पकड़ लिया और उसे फ़ौरन अपने बैक में कैरी कर लिया ज़बरदस्ती, और उसे लेकर जाने लगा था, जैसे कि जंजान कोई चावल की बोरी हो जिसे उसने अपनी पीठ पे उठा लिया।
जंजान बहुत चीख रहा था, अपने हाथ पैर मार रहा था, लेकिन उस ड्रीम वर्ल्ड में कोई भी उसकी आवाज़ नहीं सुन सकता था लैंजैन और विंग के अलावा। पर लैंजैन और विंग ने तो सारी हरकतें पहले ही देख ली थी, उन दोनों ने वैसे भी कुछ नहीं किया, चुपचाप अपनी ओर चले गए कि विंग को अब यही सही लग रहा था। विंग ने ही लैंजैन को मना किया कि उसकी मदद करने की कोई ज़रूरत नहीं, पर लैंजैन ने कहा ऐसा नहीं होना चाहिए ना, यह हरकत गलत है। फिर विंग ने कहा प्यार और जंग में सब जायज़, अब चलो। Guys I am really sorry for the background noise, मेरे घर पे हमेशा शोर शराबा होता ही रहता है। I am really sorry for that. अब हम चलते हैं जंजान और ईबो की ओर। ईबो जंजान को जंगल की ओर ले जा रहा था। वो उसे जंगल की ओर ले गया और नीचे रख दिया। जंजान तो और ज़्यादा गुस्सा हो गया, तुम यू फेल्टी अल्फा, तुम मुझे यहाँ क्यों ले आए? ईबो कहता है क्यों ले आया, तुम्हें अभी तक समझ नहीं आ रहा था। ये कहकर वो एक डेविल वाली स्माइल देकर जंजान की ओर बढ़ रहा था और जंजान डरते हुए पीछे जा रहा था। तो तुमने क्या कहा था जंजान, मैं तुम्हारे साथ फोर्सफुल हूँ, वो आगे बढ़ते हुए कह रहा था। अब तुम्हें मैं बताता हूँ फोर्सफुल होना किसे कहते हैं। जंजान तो डर रहा था क्योंकि ये कहीं से भी उसका बेस्ट फ्रेंड वो स्वीट स्वीट ईबो नहीं लग रहा था, ये तो कोई डेविल लग रहा था जो उसे खाने के लिए उसकी ओर बढ़ रहा हो। जंजान घबरा रहा था और पीछे की ओर जा रहा था। इतने में ही वो एक पेड़ से टकरा गया। हमेशा कुछ ना कुछ तो आ ही जाता है ना टकराने के लिए, यहाँ भी आ गया। फिर ईबो ने उसे वहीं पर पिन कर लिया और उसे किस करने लगा। उसे किस कर रहा था और फिर उसने बाइट करना स्टार्ट कर दिया। बाइट करना शुरू कर दिया था जब, तब हमारा जंजान चीखने लगा था, वो रोने लगा था, पर ईबो पर तो जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। उसने अब क्या किया पता है, उसने जंजान को नीचे पुश कर लिया और उसके ऊपर ही आ गया था और फिर, फिर उसे दोबारा किस करने लगा था। इतने में ही जंजान के होठ से खून निकलने लगा था, जिसे देखकर वो फ़ौरन होश में आ गया और उसे उठा लिया और फिर सॉरी सॉरी कहने लगा, खून पोंछने लगा, पर जंजान तो रोए जा रहा था। ऐसा कुछ उसने पहले कभी एक्सपीरियंस नहीं किया था ना, इसलिए उसकी ये हालत हो गया। जंजान रोते रोते कहता है, मैं अब कभी तुम्हारे आसपास भी नहीं आऊँगा, तुम बहुत बुरे हो, तुम बहुत बुरे हो, कभी मेरे पास मत आना।
अब ये सुनकर ईबो को थोड़ा तो बुरा लगा, क्योंकि वो अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। तुम्हें मेरी इतनी सी बातों से गुस्सा आ जाता है ना? मैं हमेशा तुम्हारे पास कैसे रहूँगा? मैं नहीं रह सकता तुम्हारे पास, कभी नहीं जाऊँगा। अब ईबो कहता है, सॉरी जंजान, पर तुमने कोई छोटी बात नहीं कही थी। तुमने मुझे रिजेक्ट कर दिया था जंजान, याद है ना तुम्हें तुमने कैसा बर्ताव किया? फिर जंजान कहता है, वो तो मैंने यूं ही कर दिया था, मैं तो बस मज़े ले रहा था क्योंकि तुमने मुझे प्रॉपरली प्रपोज नहीं किया था। अब आया जंजान Confession के पॉइंट पे। जंजान ने कहा, मैं तो कुछ और प्लान कर रहा था, पर तुमने तो सारी की सारी प्लानिंग धरी की धरी कर दिया, अब मैं कभी तुम्हारे पास नहीं जाने वाला। फिर ईबो कहता है, प्लानिंग? और, और, और अभी तुमने क्या कहा? तुम, तुम नाटक कर रहे थे, यानी तुमने मुझे रिजेक्ट नहीं किया? जंजान कहता है, मैं ऐसा क्यों करूँगा, मैं पागल हूँ क्या? मैं तो बस टेस्ट कर रहा था और तुम बुरी तरह से फेल हो चुके हो। ईबो तो हैरान था क्योंकि लंजान की बात ही सच निकली, जंजान सच में नाटक कर रहा था और ईबो को अपनी हरकत पे काफ़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी क्योंकि उसने जंजान पे काफ़ी फोर्सफुली अटैक किया था। और फिर ईबो ने जंजान को पूछा, तुम कैसी प्लानिंग कर रहे थे? फिर जंजान ने कहा, तुम तो मुझे प्रपोज कर नहीं रहे थे, फैमिली के लिए बैठे हुए थे, वो लोग शादी तय करेंगे और तुम चुपचाप मेरे साथ शादी कर लोगे, है ना? जैसे कि मैं कोई डॉल हूँ, तुम मुझे ले जाओ। तुम्हें पता भी है एक omega को प्रपोज भी करना पड़ता है। तुम तो मुझे नहीं कर रहे थे, इसलिए मैंने प्लानिंग कर लिया कि मैं तुम्हें प्रपोज कर दूँ, पर तुमने तो मेरे साथ ये हरकतें की, मैं ज़िंदगी में कभी तुम्हारी शक्ल नहीं देखने वाला, तुम हटो यहाँ से। ये सारी बातें सुनकर हमारा ईबो तो शौक था, वो तो जैसे फ्लाइट से ही सीधा नीचे कूद गया हो और खजूर की पेड़ पे अटक गया हो। ईबो कहने लगता है, sorry sorry, I am really sorry जंजान, please मुझे माफ़ कर दो, मुझे गुस्सा आ गया था। तुम अपना गुस्सा अपनी नाक में लेकर बैठो और मुझे चुपचाप घर वापस छोड़ के आओ। ईबो कहता है, हाँ चलो घर की ओर चलते हैं, वैसे तुम अभी भी मुझे प्रपोज कर सकते हो। क्या प्रपोज? मेरा बस चले तो मैं अभी एक तलवार लूँ और सीधा तुम्हारा गला काट दूँ। निकलो यहाँ से और मुझे भी निकालो। तुमने मेरे होठ से खून निकाल दिया ना, जब तक मैं तुम्हारा तेल ना निकाल दूँ देखना मैं नहीं रुकने वाला। फिर वो मुस्कुरा के कहता है, ठीक है, जो करना है कर लो, मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ। जंजान कहता है, मेरे साथ फ्लर्ट करना ना तुम एकदम बंद ही कर दो। हाँ वरना वरना मैं तुम्हें बुली करूँगा। अब तक तुम मुझे बुली कर रहे थे ना, मैंने थोड़ा सा नाटक क्या कर लिया, तुम्हारा तो असली रूप ही दिख गया। अब मैं मैं तुमसे कभी दोस्ती भी नहीं करने वाला, तुम अब मेरे कोई नहीं। ईबो कहता है कोई बात नहीं, मैं तो तुम्हें अभी भी प्रपोज कर दूँ। क्या तुमने मुझे इतना सस्ता समझ के रखा हुआ है क्या? तुम तो बस मुझसे दूर ही रहो। अगली बार अगर तुम मेरे पास भी आए ना तो देख लेना, मैं चिल्ला चिल्ला के पूरी दुनिया को बुला दूंगा। वो कहता है I am really sorry जंजान, मैं सच में गुस्से में था और मुझे कोई होश नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए बाय बाय क्यूटीज़। और हाँ, इस वीडियो पे एक लाइक अभी कर दो प्लीज़, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और हाँ, आप लोग ना मेरे वीडियोस पे लाइक नहीं करते, मुझे बहुत बुरा लगता है। और wenzhou क्या आप सबको पसंद नहीं? प्लीज़ wenzhou fanfiction भी देख लो, वो बहुत मज़ेदार और रोमांटिक है। प्लीज़ ज़रूर चेक कर लो Cinder Wen, वो बहुत अच्छा है। और हाँ, मैंने ना उसमें गाना गाने की भी ट्राई की है, माना कि ज़्यादा अच्छा नहीं है पर आप सबको अच्छा तो थोड़ा तो लग ही जाएगा, मैं छोटी सी बच्ची ही तो हूँ। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट मान लो और wenzhou fanfiction Cinder Wen भी एक बार ज़रूर देख लेना। ओके, तो अब मैं चलती हूँ, bye bye cuties. Next part के लिए इंतज़ार करना, मैं जल्दी दे दूँगी कल। ओके, आज नहीं, बाय बाय।